Good morning friends, this is Anil and welcome to SUN 7H. दोस्तों, केंद्रीय राज्य कर्मचारियों सहित बिहार के लगभग चार लाख नियोजित शिक्षकों के वेतन में हुई चार फीसदी की बढ़ोतरी। दोस्तों, नियोजित शिक्षकों के वेतन में तेरह सौ रुपया से लेकर के पच्चीस सौ रुपया तक की होगी बढ़ोतरी। दोस्तों, ये बड़ी खबरें निकल करके आ रही है, वेतन वृद्धि से संबंधित है। दोस्तों, आइए देखते हैं विस्तार से। इससे पहले यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा और अपने दोस्तों को भी शेयर कर दीजिएगा, बिकॉज शेयरिंग इज केयरिंग. केंद्रीय राज्य कर्मचारियों सहित बिहार के लगभग चार लाख नियोजित शिक्षकों के वेतन में चार फीसदी की बढ़ोतरी। नियोजित शिक्षकों के वेतन में तेरह सौ रुपया से लेकर के पच्चीस सौ रुपया तक की बढ़ोतरी होगी। दोस्तों, यहाँ पे देखिए, केंद्रीय राज्य और बिहार के नियोजित शिक्षकों को केंद्र सरकार ने तोहफा दिया है। दोस्तों, सभी सरकारी कर्मचारियों के महंगाई भत्ते में चार फीसदी की बढ़ोतरी की घोषणा केंद्र सरकार ने कर दी है। केंद्र सरकार ने चार फीसदी चार प्रतिशत डीए में वृद्धि का घोषणा कर दिया है। दोस्तों, इसका लाभ सरकारी कर्मचारियों को जनवरी 2023 से ही मिलने लगेगा। अब जनवरी 2023 से बयालीस फीसदी महंगाई भत्ता सरकारी कर्मचारियों को दिया जाएगा, जो अभी तक अड़तीस प्रतिशत मिल रहा था दोस्तों, और अब ये बढ़ करके बयालीस प्रतिशत हो गया है, जो कि जनवरी से आपको दिया जाएगा। महंगाई भत्ते में चार फीसदी बढ़ोतरी होने से बिहार के लगभग चार लाख नियोजित शिक्षकों के वेतन में बढ़ोतरी हो जाएगी। नियोजित शिक्षकों के वेतन में तेरह सौ रुपया से लेकर के पच्चीस सौ रुपया तक की बढ़ोतरी संभव है। दोस्तों, केंद्र सरकार ने अपने कर्मचारियों और पेंशन भोगियों के लिए महंगाई भत्ते डीए को चार प्रतिशत अंक बढ़ा दिया है। पहले कर्मचारियों को अड़तीस प्रतिशत महंगाई भत्ता मिलता था, जो कि अब बयालीस प्रतिशत मिलने लगेगा। दोस्तों, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में शुक्रवार को केंद्रीय कैबिनेट की बैठक में यह फैसला लिया गया और कर्मचारियों को जनवरी 2023 से महंगाई भत्ता में हुई वृद्धि का लाभ मिलेगा। महंगाई भत्ता और महंगाई राहत के कारण सरकार को अब हर साल बारह हज़ार आठ सौ पंद्रह पॉइंट सिक्स जीरो करोड़ रुपए खर्च करने होंगे। दोस्तों, जो बिहार में सरकारी शिक्षक हैं, नियोजित शिक्षक हैं दोस्तों, लगभग चार लाख उनकी संख्या है, उन्हें जनवरी 2023 से ये बढ़ा हुआ पेमेंट दिया जाएगा। दोस्तों, जिनका पेमेंट अभी हो चुका है उन्हें आने वाले मार्च या अप्रैल में जो पेमेंट दिया जाएगा, उस पेमेंट के साथ जनवरी फरवरी का पेमेंट जो चार प्रतिशत आपका महंगाई भत्ता जो बढ़ा है ये आपको दिया जाएगा, क्योंकि जनवरी फरवरी का जो पेमेंट आपको मिला था दोस्तों वो अड़तीस प्रतिशत महंगाई भत्ता के हिसाब से मिलेगा।
लेकिन ये आपको बयालीस प्रतिशत के हिसाब से दिया जाएगा। तो जो चार प्रतिशत की वृद्धि हुई है वो आगे आने वाले मार्च या अप्रैल के वेतन के साथ आपको दिया जाएगा। केंद्र सरकार की तरफ से घोषणा कर दी गई है, बिहार सरकार की तरफ से भी घोषणा कर दी जाएगी और उसके बाद ये पेमेंट आपको दिया जाएगा। जितना केंद्र सरकार बढ़ाती है दोस्तों उतना बिहार सरकार भी बढ़ाती है और ये पेमेंट आपको जनवरी से मिलेगा। तो अच्छी खासी वृद्धि आपके पेमेंट में होने जा रहे हैं, लगभग पच्चीस सौ के इंक्रीमेंट होंगे। जो पहले से शिक्षक हैं दोस्तों, नियुक्त शिक्षक हैं दोस्तों, उनके पेमेंट में छः सौ से सात सौ रुपये तक की वृद्धि संभव है दोस्तों। इस वीडियो में फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, आप सबसे के साथ बने रहें। धन्यवाद।